आज के वीडियो में syphilis रोग को समझाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। syphilis रोग को उपदंश भी कहा जाता है, उपदंश या अतिशक भी कहते हैं, चाहे उपदंश कहो, चाहे अतिशक कहो, चाहे syphilis कहो। यह असुरक्षित लैंगिक संबंधों के द्वारा फैलने वाला रोग है। असुरक्षित लैंगिक संबंधों कहा गया है, यानी syphilis यौन संचारित रोग है अथवा सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज है। मतलब शॉर्टकट में कहें तो एसटीडी है, यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज। और एसटीडी रोग मैथुन के समय यौन संबंधों के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचारित होते हैं, मैथुन के समय यौन संबंधों के द्वारा। और ऐसे रोग जो सेक्स करते समय एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल जाते हैं उन्हें रजित रोग भी कहा जाता है, रजित रोग या वेनरल डिसीज कहा जाता है या वेनरल रोग कहा जाता है। अब ये जो syphilis है ये जीवाणुओं के द्वारा होने वाला रोग है, यानी बैक्टीरियल डिसीज होती है, जो कि ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु के द्वारा होता है। यानी syphilis या उपदंश रोग किस जीवाणु से होता है? तो ट्रेपोनेमा पैलिडम नामक जीवाणु के द्वारा होता है या बैक्टीरिया के द्वारा होता है। यदि इसके लक्षणों की बात करें या Symptoms ऑफ syphilis को देखा जाए तो पुरुष में संक्रमण के 9 से 10 दिन बाद शिश्न अथवा पेनिस पर लाल रंग के दाने दिखाई देने लगते हैं। लगभग में जब संक्रमण हो जाता है, जब इन्फेक्शन फैलता है, तो पुरुष में संक्रमण के 9 से 10 दिन बाद लगभग में है ये, शिश्न पर यानी पेनिस पर लाल रंग के दाने दिखाई देने लगते हैं। और स्त्रियों में भी लेबिया व योनि में इसी प्रकार के दाने दिखाई देते हैं। स्त्री और पुरुष दोनों में 1 से 6 माह बाद समस्त शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं। लगभग में 1 से 6 माह जब हो जाता है तो समस्त शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं। या कह लीजिए कि इस रोग में रोगी के जनन अंगों में घाव बन जाते हैं, घाव। और अधिक विकसित होने पर इसके बाद क्या होता है कि ये जीवाणु जो होता है हृदय, यकृत, अस्थियों यानी कि जो हमारा हार्ट होता है, जो लीवर होता है, जो बोन्स होती हैं, जो ब्रेन होता है, इनको भी प्रभावित करते हैं। मतलब ये हुआ कि जब अधिक विकसित हो जाता है तो हमारे लीवर को, ब्रेन को, बोन्स को भी संक्रमित कर देता है या संक्रमित हो जाते हैं। और रोगी को धीमा ज्वर भी रहता है, धीरे धीरे करके बुखार भी बना रहता है। और मस्तिष्क के संक्रमित होने पर शरीर को लकवा भी मार जाता है या मार सकता है। यानी जब मस्तिष्क संक्रमित हो जाता है तो शरीर में लकवा भी मार सकता है। और आपको बता दें कि इस रोग का उपचार कैसे करेंगे, तो रोगी को पेनिसिलिन एंटीबायोटिक से लाभ पहुंचता है। पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक देने से या लेने से इस रोग में लाभ होता है।